नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का शिक्षा प्रवाह में। दोस्तों, मैं करुणा आज की वीडियो लेकर आई हूँ क्लास टेंथ के स्टूडेंट्स के लिए। और दोस्तों, इस वीडियो में हम देखेंगे कि हिंदी में निबंध कैसे लिखा जाता है। तो सबसे पहले तो कैसे लिखा जाता है हम वो चीज़ देखेंगे कि हमें अपने निबंध में कौन सी चीज़ों को इंक्लूड करना चाहिए जिससे कि हमें पूरे के पूरे मार्क्स मिल सकें। दूसरा हम देखेंगे एक एग्जाम्पल जो कि मैंने खुद निबंध लेखन का तैयार किया है। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले श्रेष्ठ निबंध लेखन हेतु सुझाव। तो क्या सुझाव हैं? निबंध लेखन हेतु आपको निम्नलिखित बिंदुओं को याद रखने की आवश्यकता है और वो बिंदु हैं सॉरी और वो बिंदु हैं नंबर वन पर कि निबंध के विषय को भलीभांति बेटा आप लोग को सबसे पहले जो टॉपिक आपको दिया गया है उस टॉपिक को आप बहुत अच्छे से पहले समझ लेंगे, सोचेंगे कि क्या लिखना है। ठीक है, रूपरेखा बनाना सेकंड पॉइंट में आ जाता है कि क्या लिखेंगे और किस तरीके से लिखेंगे। बेटा निबंध को आप कई अनुच्छेदों में विभाजित करके लिखोगे तो आपको ज़्यादा मार्क्स मिलेंगे और वो देखने में भी और पढ़ने में भी अच्छा लगेगा। अनुच्छेद का स्पष्टीकरण, मतलब जो भी अनुच्छेद आप दे रहे हो उसका स्पष्टीकरण अनिवार्य होता है। दो, दोस्तों पॉइंट फाइव है, प्रत्येक अनुच्छेद का जो संबंध है आपस में एक दूसरे के साथ होना चाहिए। मतलब जो चीज़ें आपने ऊपर लिखी हैं उसी से मिलती जुलती चीज़ आपको नीचे भी लिखनी है। छठा है, निबंध की भाषा विषय के अनुरूप सीधी होनी चाहिए, सरल होनी चाहिए, जो कि पढ़ने वाले को आ, आपके निबंध के साथ बांधे रखे। सातवां, निबंध को रोचक शैली में बेटा आपको लिखना है जिससे कि पढ़ने वाले की उत्सुकता जो है उसके साथ बनी रहे। पॉइंट नंबर एट कि निबंध को सूक्तों, मुहावरों, प्रेरक प्रसंग एवं कविताओं के माध्यम से आपको व्यक्त करना है। मुहावरे और लोकोक्तियों का प्रयोग करने से भाषा शैली और ज़्यादा सुगम बनती है और ये पढ़ने वाले को भी अच्छा लगता है। तो इन चीज़ों का प्रयोग बेटा अगर हम अपने निबंध में करते हैं तो निबंध हमारा बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता है और पढ़ने में भी उसको आनंद आने लगता है। तो निबंध क्या होता है बच्चे कि जो लिखता है, यानी कि लेखक, विद्यार्थी या कोई व्यक्ति जो उस लेखक को लिख उस निबंध को लिख रहा है, उसका व्यक्तित्व कहीं ना कहीं उस निबंध लेखन में दिखने लग जाता है। इसलिए अपने व्यक्तित्व, आपके जो व्यक्तिगत अनुभव हैं उनको उस निबंध लिखते समय साझा करना चाहिए, मतलब अपने अनुभवों को लिखना चाहिए।
निबंध का प्रत्येक वाक्य एक दूसरे से जुड़ा हुआ होना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि ऊपर कुछ और चल रहा है और अब कुछ और लिखना शुरू कर दिया जाए। इसके अलावा बेटा आपको भाषा की शुद्धता का, व्याकरण की अशुद्धियों का ध्यान भी निबंध लेखन में आपको करना चाहिए। बोर्ड द्वारा निर्धारित समय सीमा में ही आपको, शब्द सीमा में ही आपको अपना निबंध का जो लेखन है वो समापन कर लेना है, यानी कि जितना वर्ड लिमिट आपको दी गई है उतने वर्ड लिमिट में ही निबंध आपको लिखना है। बेटा अब है यहाँ पर उदाहरण के लिए जो मैं आपके लिए निबंध लेकर आई हूँ वो है ऑनलाइन शिक्षा का महत्व, जो कि बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट टॉपिक इन दिनों चल रहा है। अच्छा बेटा, एक चीज़ मैं आपको बता दूँ यहाँ पे दोबारा से कि ये जो निबंध लिखा गया है वो टेंथ क्लास के बच्चों को ध्यान में, नाइन्थ टेंथ क्लास के बच्चों को ध्यान में रख करके लिखा गया है, यानी कि ये उन्हीं की लेवल की वर्ड्स इसके अंदर इंक्लूड की गई हैं और लगभग उन्हीं की क्लास के हिसाब से मैटर इसमें डाला गया है। तो सबसे पहले हमें निबंध लिखते वक्त एक प्रस्तावना या भूमिका जरूर देनी होती है। तो प्रस्तावना में हम सबसे पहले ऑनलाइन शिक्षा से ही शुरू करेंगे। तो शिक्षा जीवन का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। शिक्षा शब्द संस्कृत भाषा से लिया गया है। शिक्षा हम किसी भी माध्यम के द्वारा ग्रहण कर सकते हैं। अभी तक प्रचलित शिक्षा के दो माध्यम के बारे में हम सभी परिचित थे। पहला नियमित शिक्षा यानी कि रेगुलर स्कूलिंग, कॉलेजिंग, और दूसरा दूरस्थ शिक्षा यानी कि एसओएल या फिर डिस्टेंस एजुकेशन। लेकिन महामारी के इस दौर में एक और माध्यम से हमारा परिचय हुआ और वो है ऑनलाइन शिक्षा। महामारी के आ जाने से स्कूल में बैठकर शिक्षा ग्रहण करने का पैटर्न अब बदल चुका है। घर बैठकर ऑनलाइन शिक्षा को मौका विगत वर्ष 2020 में दिया गया, जब पूरे देश में या कहें तो पूरे विश्व में लॉकडाउन लग गया था। उस समय ऑनलाइन शिक्षा शिक्षा के एक बेहतर विकल्प के रूप में निकलकर सामने आई और लगभग सभी का ध्यान कहाँ गया? ऑनलाइन पढ़ाई की ओर, जिससे आरंभ में तो कुछ परेशानियाँ हुई। और ये परेशानियाँ कैसी थीं? जैसे लंबे समय तक कंप्यूटर, लैपटॉप या मोबाइल में देखने से आँखों और सिर में दर्द की परेशानी हुई, लेकिन बहुत से बच्चों ने ऑनलाइन शिक्षा को सहज ही स्वीकार किया। कोरोना के बढ़ते संक्रमण के कारण देश और विदेश में लॉकडाउन लग गया था, जिसकी वजह से सारी शिक्षण संस्थाएँ बंद हो गई थी। फिर मजबूरी में बच्चों और टीचर्स ने पढ़ाई के लिए ऑनलाइन जरिया अपनाया। इस जरिए से बची हुई ऑनलाइन मतलब बची हुई पढ़ाई को ऑनलाइन माध्यम से करवाया गया। अब जान लेते हैं कि ये ऑनलाइन शिक्षा है क्या।
तो यह एक ऐसा आधुनिक शिक्षण का माध्यम है जिससे कि शिक्षक और बच्चे को क्लासरूम में बैठकर और पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। इसके माध्यम से अपने घरों में बैठकर इंटरनेट कनेक्शन के जरिए लैपटॉप, स्मार्टफोन, टैबलेट या फिर कंप्यूटर में से किसी एक उपकरण से शिक्षा ग्रहण की जा सकती है। अगर किसी विद्यार्थी को कोई भी टॉपिक समझने में परेशानी आ रही हो तो उस परिस्थिति में विद्यार्थी से संबंधित विद्यार्थी उस टॉपिक से संबंधित सवाल बार-बार पूछ सकता है। ऑनलाइन शिक्षा का एक फ़ायदा यह भी है कि आप किसी भी शिक्षक की कक्षाएँ कहीं पर भी बैठकर अटेंड कर सकते हैं। अब बात करते हैं, ये जाना हमने कि ऑनलाइन शिक्षा क्या है। अब ऑनलाइन शिक्षा के क्या लाभ हैं? तो सबसे पहले कुछ बिंदुओं के जरिए हम इस ऑनलाइन शिक्षा के लाभ को, प्रणाली को समझेंगे। सबसे पहला है बेटा, ऑनलाइन पढ़ाई कुछ हद तक नियमित पढ़ाई के मुकाबले सस्ती पड़ती है। बिल्कुल, अगर हम स्कूल जाते हैं, कॉलेज जाते हैं तो रोज़ का किराया, रोज़ का मतलब स्कूल के लिए यूनिफॉर्म और कॉलेज के लिए अलग-अलग तरह की ड्रेसेस हमको चाहिए होती हैं। और आ, अगर हम घर पे पढ़ते हैं तो बस एक बार ही थोड़ा सा इन्वेस्ट हमको करना होता है, एक बार ही हमने कोई फ़ोन ले लिया और या फिर कोई लैपटॉप ले लिया और उसके द्वारा फिर हम लंबे समय तक पढ़ सकते हैं। सेकंड है, ऑनलाइन पढ़ाई में क्योंकि रिकॉर्डिंग हो जाती है, इस कारण बच्चे किसी भी टॉपिक को सही से समझ सकते हैं। एक बार समझना आने पर बार-बार वो उसको रिप्ले कर सकते हैं, जिससे कि उन्हें याद करने में आसानी हो जाती है। सेकंड है बेटा, ऑनलाइन माध्यम में बच्चे स्कूली पढ़ाई के साथ-साथ अन्य गतिविधियों पर भी ध्यान दे सकते हैं, क्योंकि अब जो उनका टाइम स्कूल जाने में या कॉलेज जाने में या उसके लिए तैयार होने में जाता था, वो टाइम उनका लगभग बच जाता है। इसके अलावा इस माध्यम से आप सिर्फ किसी एक शिक्षक की पढ़ाई के अलावा अन्य शिक्षकों की क्लासेस भी ज्वाइन कर सकते हैं। शिक्षण संस्थान, विद्यालय, कॉलेज, कोचिंग सेंटर आदि में आने जाने के समय की और यात्रा से यानी कि किराए की बचत यहाँ पर होती है। इसके अलावा ऑनलाइन शिक्षा से हानि क्या है बेटा? फ़ायदे हमने जान लिए। अब जब भी हम कोई निबंध लिखेंगे, किसी भी टॉपिक पे लिखेंगे, तो उसके फ़ायदे और नुकसान दोनों हमें लिखने होते हैं। इस चीज़ का आप ध्यान रखें। नीचे दिए गए बिंदुओं की मदद से इस शिक्षण प्रणाली की हानियों के बारे में भी हम जान सकते हैं। जैसे कि सारे बच्चे पढ़ने में एक जैसे नहीं होते, वैसे तो उनकी दृश्यता यानी देखने की क्षमता भी एक जैसी नहीं होती, क्योंकि ऑनलाइन पढ़ाई में आँखों पर ज़्यादा असर पड़ता है। दूसरा, एक जगह सही से नहीं बैठने से रीढ़ की हड्डी में समस्या उत्पन्न होने लगती है, आँख में, सिर में, इसके साथ ही साथ उंगलियों में भी दर्द होने लगता है।
इसके अलावा भारत में अधिकतर परिवार गरीबी रेखा से नीचे ही आते हैं, इसलिए गरीबों का पढ़ना एक तरह से दुष्कर हो गया, क्योंकि उनके पास इतना पैसा नहीं था कि वो एक ही बारी में फ़ोन या लैपटॉप ले सकें। इसके अलावा बेटा, ऑनलाइन पढ़ाई के दौरान बच्चे ने क्या सीखा इसका आकलन करना भी बहुत मुश्किल हो जाता है। उनकी समझ का परीक्षण करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल काम हो जाता है। इसके अलावा एक हानि ये है कि ऑनलाइन पढ़ाई में बच्चा अपनी मर्ज़ी के अनुसार किसी भी समय क्लास अटेंड करता है, जिससे क्या होता है कि उसमें अनुशासन की कमी आ जाती है। अभिभावक बच्चों को पढ़ाई के लिए स्मार्टफोन तो दे देते हैं, लेकिन उनके ऊपर निगरानी नहीं कर पाते, जिसके कारण क्या होता है कि बच्चे कुछ ऐसी गतिविधियों का शिकार हो जाते हैं जिनका कि उन्हें नहीं होना चाहिए था। इसी वजह से कुछ अभिभावक अपने बच्चों को फ़ोन या इस तरह की कुछ गैजेट्स जैसे कि कंप्यूटर या लैपटॉप देने से भी कतराते हैं। तो ये थे बेटा सबसे पहले ऑनलाइन शिक्षा क्या है, कैसे आई, क्या उसके फ़ायदे हैं, क्या उसके नुकसान हैं, और लास्ट में निबंध का कंक्लूज़न यानी कि निष्कर्ष या फिर उपसंहार भी अगर हम देते हैं तो हमें हमारे एस्से में पूरे पूरे मार्क्स मिलते हैं। तो जान लेते हैं निष्कर्ष क्या निकलता है इससे। तो ऑनलाइन शिक्षा उन लोगों के लिए बढ़िया विकल्प है जो काम करते हुए या घर की देखभाल करने के साथ-साथ अपनी सुविधा अनुसार ऑनलाइन शिक्षा ले रहे हैं। यह शिक्षा का नया माध्यम है जो हर देश अपना रहा है। विद्यार्थियों को ज़रूरत है कि वो मन लगा के पढ़ें, अपने और अपने देश का भविष्य उज्जवल करें। जो बच्चे ऑनलाइन शिक्षा पाने में असमर्थ हैं उनके लिए निःशुल्क ऑनलाइन शिक्षा की व्यवस्था करने की भी यहाँ पर ज़रूरत है। इसके अतिरिक्त ये ज़रूरत है कि शिक्षा से कोई भी बच्चा वंचित ना रह जाए। ऑनलाइन शिक्षा एक बढ़िया माध्यम है जो छात्रों को अवश्य ही शिक्षा प्राप्त करने के लिए गवर्नमेंट को सोचना चाहिए और ऑनलाइन शिक्षा को एक विकल्प बनाना चाहिए। तो बेटा ये था आपका सबसे पहले ऑनलाइन शिक्षा पर या महत्व, ऑनलाइन शिक्षा के महत्व पर एक निबंध, और इसी के साथ ही साथ निबंध कैसे लिखा जाता है उसके बारे में कुछ इम्पोर्टेंट दिशा निर्देश। तो बेटा आशा करती हूँ आपको ये वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी और आप इसके माध्यम से अच्छे से निबंध लिखेंगे और मैक्सिमम मार्क्स अचीव करेंगे। दोस्तों मेरी वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो मेरी वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।